नमस्कार लोगसभा अध्यक्ष श्रीमान ओम बिरला जी मंत्री मंडल के मेरे सहयोगी स्रीमान प्रहलाज जोसी जी स्री हर्दिपूरी जी इस समिति के चेर्मेन स्रीमान सियार पाटिल जी साउसदगन देवियों और सज्जनों दिल्ली में जन प्रतिनीध्यों के लिए आवास की इस नई सुविधा के लिए आप सब को बहुत बहुत बढ़ाई आज और भी एक सुबग सहयोग है आज हमारे कर्तुरत्ववान मित भाशी हमारे अध्यक्ष स्रीमान ओम बिरलाजी का जन्मदिवस भी है ओम जी को बहुत बहुत शुबकामना है आप स्वस्त रहें दिरगायों हो और देश की ऐसे ही सेवा करते रहें इस्वर से मेरी यही प्रार्थना है साथियों सांसदों के लिए पिछले साल नौर्थ एवन्यू के घर बनकर तयार हुए थे और आज बीडी रोड पर वी यह तीन टावर आवंटन के लिए तयार है मेरी कामना है कि गंगा, यमुना और सरस्वती इन तीन टावरों का संगम इसमें रहने वाले जन प्रतिनिद्यों को हमेशा स्वस्त रखे कारियरत रखे और संतोशी बनाए इन फ्लैट में हर वो सुमिधा दी गई है जो सांसदों को अपने दाईत्व के दिनवहन में मदद करेगी सांसद भवन के नदिग होने की वज़ा से भी इसमें रहने वाले सांसदों को बहुत आसानी होगी साथियों दिल्ली में सांसदों के लिए भवनों की दिक्कत बर्सों से रही है और जैसे अभी बिल्ला जी बता रहे थे लंबे अर्षे तक सांसदों को हटल में रहना पड़ता है इसके कारण आर्थिक बोज भी बहुत आता है उनको भी अच्छा नहीं लगता है लेकिन अब मजबूरन करना पड़ता था लेकिन इस समस्या को दूर करने के लिए गंबीरता से प्रयास 2014 के बाद विशेस रुप से शुरू हुए बसकों से चली आ रही समस्याएं तालने से नहीं उनका समाधान खोजने से समाप्त होती है सिर्फ सांसदों के निवास ही नहीं बल्कि यहां दिल्ली में ऐसे अनेकों प्रोजेक्ट्स थे जो कई कई बरसों से अधूरे थे लटके पड़े थे कई इमारतों का निर्मान इस सरकार के दोरानी शुरू हुआ और तये समय में और तये समय से पहले समाप्त भी हुआ जब अटली वारी वाजपाई जी की सरकार थी तो अटली जी के समय जिस अमबेड कर नेशनल मेमोरियल की चर्चा शुरू हुई थी उसका निर्मान कितने साल लग गए इस सरकार बनने के बाद ही इसका काम हुआ 23 वर्सों के लंबे इंतजार के बाद डॉक्टर अमबेड कर इंटरनेशनल सेंटर का निर्मान इसी सरकार में हुआ सेंटरल इनफर्मेशन कमिशन की नई बिल्डिंग का निर्मान इसी सरकार में हुआ देश में बसकों से बॉर्मेमोरियल की बात हो रही थी हमारे देश के वीर जवान लंबे अर्से से इसकी आशा कर रहे थे मांग कर रहे थे देश के वीर सहुईदों के स्मूर्ति में इंडिया गेट के पास बॉर्मेमोरियल का निर्मान भी उसे करने का भी सवभाग्य हमारी सरकार को मिला हमारे देश में हजारों पुलिस कर्वियों ने कानून व्यवस्ता बनाए रखने के लिए अपना जीवन दिया है हजारों पुलिस के जवान शहीद हुए है उनकी याद में भी नेशनल पुलिस मेमोरियल का निर्मान भी इसी सरकार के द्वारा हुआ आज सांसोतों के लिए नए आवासों का लोकारपन ये लोकारपन भी इसी स्रंखला में एक जरूरी और एहम कदम है मुझे खुशी है कि हमारे सांसदों का एक लंबा इंतजार अब खत्म हो रहा है इन फ्लैट्स के निर्मान में परियावरन का ध्यान रखा है एनर्जी कज्यर्वशन के उपाए हो सोलर प्लांट हो सीवेज ट्रिट्मेंट प्लांट हो ग्रीन बिल्लिंग के ये कंसेप इन भवनों को और आधुरिक बनाते हैं साथ क्यों मैं लोगसभा अज्यक जी लोगसभा सचीवाले और इसके निर्मान से जुड़े अर्बन डेवलप्मेंट मिनिस्ट्री हो अन्य विभाग हो सब को बढ़ाई देता हूँ कि उन्होंने इतने कम समय में इस बढ़िया सुविदा का निर्मान करवाया है और हम सब बली भाती जानते हैं हमारे लोगसभा अज्यक जी वैसे भी वे कॉलिटी में भी और बचचत में भी विश्वास रखते हैं सदन के भीतर वे ये सुनिस्चित करते हैं कि समय की भी बचचत हो और डिबेट की भी पॉलिटी की हो और इसके निर्मार में भी उन बातों को भली भाती सफलता पुर्वक पार किया गया है हम सब को याद है अभी हमने मौनसुन सत्र में भी अद्देग जी की सकार्यसैली की जलक देखी है कोर्णा काल में अनेक प्रकार की सावधानियां के बीच नई व्यवस्ताओं के साथ संसद का सत्र चला पक्ष और विपक्ष के सभी साथियों ने एक एक पल का सदुप्योग किया दोनों सदनों द्वारा बारी बारी से काम करना हो या फिर शनिवार और रविवार को भी कारवाई करना हर किसी ने सयोग किया सभी दलों ने सयोग किया साथियों हमारी संसत की ये जो उर्जा बड़ी है इसके पीछे एक और बड़ा कारण है इसकी भी शुरुवात एक तरह से 2014 से शुरू हुई है तब देश एक नई दिशा की तरफ बढ़ना चाहता था बढ़लाव चाहता था और इसलिए उस समय देश की संसत में 300 से ज़्यादा एमपीज फर्स ट्राइम चुन कर पहुँचे थे और मैं भी पहली बार आने वालों में से एक था इस सत्तरवी लोगसभा में भी 260 सांसत ऐसे है जो पहली बार चुन कर पहुँचे है यानि कि इस बार 400 से ज़्यादा सांसत ऐसे है जो या तो पहली बार चुन करके आये हैं या फिर दूसरी बार सांसत पहुँचे है इतना ही नहीं सत्तरवी लोगसभाग के नाम सबसे ज़्यादा महिला साउसदों को चुनकर भेजने का रेकॉर्ड भी दर्ज है देश की युवा सोच ये नया मिजाज साउसद की साउरचनावें भी दिखाई देता है यही कारण है कि आज देश की कार्य प्रणाली में गवन्नेंस में एक नई सोच और नया तौर तरीका दिखाई दे रहा है यही कारण है कि देश की साउसद आज एक नए भारत के लिए कदम बढ़ा रही है बहुत तेजी के साथ फैसले ले रही है पिछली सोलवी लोगसभा ने पहले की तुल्ना में पंदरा प्रतिशत जादा बिल्स पास किये सत्तरवी लोगसभा के पहले सत्र में ताएस समय से 135 प्रतिशत काम हुआ राज सभा ने भी शत्र प्रतिशत काम किया यह परफॉर्मंस पिछले दो दसकों में सबसे जादा है पिछली सर्दियों में भी लोगसभा की प्रोडक्टिविटी 110 प्रतिशत से जादा रही है साथियों समसद ही इस प्रोडक्टिविटी में आप सभी समसदर प्रोडक्स और प्रोसेस दोनों का ही ध्यान रखा है हमारी लोगसभा और राजसभा दोनों के ही साउसदों ने इस दिशा में एक नई उचाई हासिल की है और निश्चित तोर पर इसमें उन साउसदों का भी योगदान है जो अब सदन का हिस्सा नहीं है आप देखिए हमने कितना कुछ हासिल किया है साथ मिलकर कितना कुछ नया किया है सिर्फ बीते एक डेड़ वर्सों की बात करे तो देश ने किसानों को बिचोलियों के चंगूल से आजहात कराने का काम किया है देश ने एक्तिहासिक लेबर रिफार्म्स किये हैं कामगारों के हीतों को सुरक्षित किया है देश ने जम्मू कश्मीर के लोगों को भी विकास की मुक्षधारा और अनेक कानूनों से जोडने का काम किया है पहली बार जम्मू कश्मीर में अब करप्षन के खिलाब काम हो सके ऐसे कानून बन पाए है देश ने महिलाओं को तीन तलाग जैसी सामाजिक कुरुतियों से भी आजहा दी दी है इसे और पहले की बाते करे तो मासुम बच्चियों से बलातकार करने मालों के लिए मृत्यु दंड का प्रावधान भी इसी दोरान किया गया है आधुनिक अर्थिबवस्था के लिए GST, Insolvency और Bankruptcy Code जैसे कितने ही बड़े बड़े नेड़े हुए है इसी तरह भारत की जो सम्वेदन सिल्फ पहचान रही है उस commitment को पुरा करते हुए हम सबने मिलकर नागरिता सौंसोधन कानून भी पास किया है हमारी ये काम ये सभलताएं अगर हमारे प्रोडक्स है तो इने करने के प्रोसेज भी उतने ही शांदार रहे है संबातह बहुत से लोगों ने ध्यान नहीं दिया होगा लेकिन सोलवी लोगसभा में 60 प्रतिशत बिल ऐसे रहे हैं जिनने पास करने के लिए अवसतन दो से तीन गंटे तक की डिबेट हुई है हमने पिछली लोगसभा से ज़्यादा बिल पास किये लेकिन फिर भी हमने पहले से ज़्यादा डिबेट की है यह दिखाता है कि हमने प्रोडक्त पर भी फोकस किया है और प्रोसेस को भी निखारा है और ये सब आप सभी मान्य साउसद गरने किया है आपकी वज़े से हुआ है मैं इसके लिए आप सभी साउसदों को सारवजनी गुरुप से धन्यवाद देता हूँ बधाई देता हूँ साथियों सामान्य तौर पर ये कहा जाता है कि युवाओं के लिए 16, 17, 18 साल की उम्र जब वो 10, 12 में होते हैं बहुत महत्वपुण होती है सोला, सत्रा, अठारा की ये उम्र किसी युवाओं लोकतंत्र के लिए भी उतनी ही महत्वपुण है आप देखिए अभी 2019 के चुनाव के साथ ही हमने सोलवी लोकसभा का कारकाल पूरा किया है ये समय देश की प्रगति के लिए, देश के विकास के लिए बहुत ही अइतिहासिक रहा है 2019 के बाद से सत्तरवी लोकसभा का कारकाल शुरू हुआ है इस दोरान भी देश ने जैसे निर्णे लिये हैं, जो कदम उठाए हैं, उनसे ये लोकसभा अभी ही इतियास में दर्ज हो गई है अब इसके बाद अठारवी लोकसभा होगी, मुझे विश्वास है, अगली लोकसभा भी देश को नए दसक में आगे ले जाने के लिए बहुत महत्वपुन भूमी का निभ्याएगी और इसलिए मैं ये सोला, सत्रा, अठारगा का महत्वप आपके सामने विशेश रुप से प्रस्तूत किया है देश के सामने कितना कुछ है, जो हमें इस दोरान हासिल करना है चाहे आत्म निर भर भारता ब्यान हो, अर्थ व्यवस्ता से जुड़े लक्ष हो या ऐसे ही कितने और संकल्प इस सब हमें इसी दोरान ही सिद्ध कर रहे हैं और इसलिए सोलवी, सत्रवी, अठारवी लोकसभा का ये कालखन हमारी वादेश के लिए बहुत एहम है देश के लिए इस इतने महत्वपून समय का हम सब को हिस्सा बनने का सवभाग्य प्राप्त हुआ है और इसलिए हम सब की जिम्मेदारी है कि जब इतिहास में लोकसभा के अलग-अलग कारकालों का अध्यन किया जाए तो ये कारकाल देश की प्रगति के स्वर्णिम अध्याय के तौर पर याद किया जाए साथियों हमार यहां कहा गया है क्रियाहा सिद्धी ही सत्वे भवती महताम सत्वे भवती महताम नोपकरणे अर्थात कर्म के सिद्धी हमारे सत्य संकल्प पर हमारी नियत से ही होती है आज हमारे पास साधन भी है और द्रड संकल्प भी है हम अपने संकल्पों के लिए जितना अधिक परिश्रम करेंगे सिद्धी उतिनी ही जल्दी और बड़ी होगी मुझे विश्वास है कि हम सम्मिल कर एक सो तीज करोर देश्वासियों के सपनों को जरूर पूरा करेंगे आत्मनिर भर भारत के लक्ष को पूरा करेंगे इनी सुब कामनाओं के साथ एक बार फिर आप सभी को बहुत बहुत बदाई बहुत बहुत धन्यवाद झाल झाल